हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको skmei ग्यारह पचपन watch का अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूं। आप देख सकते हैं ये skmei ग्यारह पचपन watch का बॉक्स है और ये मैंने जस्ट अभी अमेज़ोन से मंगाया था आज, जो कि एक बहुत ही सस्ती और अच्छी watch है जिसमें डिजिटल एनालॉग दोनों फंक्शन है। आप देख सकते हैं ये watch है। इस watch के साथ साथ इसका एक मैनुअल निकला है इस watch को इस watch को सेट करने का, ये आप देख सकते हैं। देखने में तो काफ़ी अच्छी watch लग रही है, काफ़ी स्टाइलिश है, जो कि मेंस के लिए है, बॉयज़ इसको पहन सकते हैं। आप देख सकते हैं ये एनालॉग watch है और साथ के साथ डिजिटल फंक्शन भी है इसमें। इसका स्ट्रैप आप देख सकते हैं, काफ़ी हैवी स्ट्रैप है इसका। ये सेकंड दूसरी तरफ काफ़ी स्टाइलिश watch है ये। ये अमेज़ोन पे, फ्लिपकार्ट्स पे इसकी आजकल काफ़ी अच्छी सेलिंग हो रही है। इसमें डिजिटल की बात करें अगर हम, तो यहाँ पर डे बताता है, यहाँ पर टाइम बताता है नीचे साइड में, और डेट और मंथ इस साइड बताता है। और साथ के साथ आप इसका ब्लैक एंड ब्लू का कॉम्बिनेशन देख सकते हैं। इसमें बटन जो दिए गए हैं, ये एल ई डी का भी इसमें ऑप्शन है, देख सकते हैं, इससे एल ई डी जलती है इसकी। साथ के साथ इससे भी एल ई डी जलती है, इधर भी एल ई डी का फंक्शन दिया गया है लाइट का। और इधर मोड का ऑप्शन है, इधर स्टार्ट का और इधर रीसेट का ऑप्शन है। अगर आपको एनालॉग watch की सेटिंग करनी है, मीन्स जो नीडल्स है उनको सेट करना है, तो आप इधर से इसको बैक साइड में पुश करके और इसको सेट कर सकते हैं। जैसा कि अभी नाइन वन हुआ है, तो काफ़ी सुंदर watch है। आप अपने लिए या अपने फ्रेंड्स के लिए या अपने बच्चे के लिए ले रहे हैं तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। आप देख सकते हैं skmei की है one one five five model है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा Please share कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.